अगर आपने पहली बार विजेट के है जरू चैनल को इट करके अल जरू सिलेट कर लेना आपको उपर आई बड़न पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बाक्स में मिल जाएगा उसी के साथ-साथ आज ही की दिन इसी चैनल के उपर एक बहुती दमदार वीडियो यहाँ पर आ चुका है जिसको लगबग 25,000 के आसपास लोगों ने देखा है इस वीडियो का लिंक भी मतलब मैं आपको उपर आई बटन पर दे रहा हूँ यह वीडियो देखने के बाद मार्केट जो क्रैश होने का जो डर रहता है वो आपका हमेशा के लिए यहाँ पर खतम हो जाएगा ज़रू इस वीडियो को भी देख लेना तो चले दोस्तो फिलाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सो दोस्तो अब हम लोग आ चुके बिलकुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के उपर और दोस्तो यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुती डमदार बैंक के रिजल्ट के बारे में और वो है दोस्तो आईसी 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 आई बैंक सेटर्ड हैं आप सब लोग को पता है आईसी आईसी बैंक, HDFC बैंक, DMART यह हमेशा अपने नंबर सेटर्डड के दिन ही यहाँ पर रिलीस करते हैं सो यहाँ पर अगर मैं बात कर दोस्तो आईसी आईसी बैंक के नंबर यहाँ पर आ चुके कुछ बाते में आप लोगं को या पर बताने वाला हूँ ठीक है अभी आ जाते दोस्तों जैसे मैंने का कि ICIC bank के number कैसे रहे वो अभी हम लोग को या पर देखना है और सबसे main important चीज नंबर देखने से पहले दोस्तों जैसे मैं हमेशा केता हूँ कि bank के numbers मतलब सिर्फ profit देखकर काम नहीं चलेगा येस बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल सही सोचा होगा मैंने यह चीज़े आप लोगों को सिखा के रखी है NPP NPP मतलब profit भी देखेंगे provision भी देखेंगे and non-performing asset NPA इसको भी हम लोग देखेंगे तब जाके हम लोग कह सकते कि bank के कौटर में number one को ने HDFC bank है उसके number इतने खास नहीं थे बिल्कुल भी नहीं थे हम लोगों ने देखा quarterly number में तो गिरावट डेखने को मिली कितने सालों के बाद American बाजार में बात करते हैं HDFC bank तो 78% गिरा था इसलिए ICC bank की अगर हम लोग बात करें दोस्तों अगर इसने अच्छे number दिखा दिये तो फिर दोस्तों हम लोग कह सकते कि शायद से इस bank में इस stock में long term में हम लोग को बहुत बड़ी तेज़ी भी देखने को आपे मिल सकती है तो चले अभी आजाते है numbers के उपर ये सारी बाते आपको पता होनी चाहिए result देखने से पहले दिमाग में तो result पढ़ने का मज़ा कुछ और ही होता है तो चले दोस्तो नंबर के उपर अभी हम लोग आ चुके सबसे पहले बात करेंगे क्या dividend ये company ने येस आप देख सकते 5 रुपे का आप लोगों को dividend यहापे मिलने वाले है ठीक है यहापे dividend तो side dish रहे थे आप लोगों को पता है 5 दे 15 दे चल जाता है यहापे main capital gain होता है ऐ ठीक है मैं पहले एक बार sequence चेक कर लेता हूँ यह है March यह है December और यह है March मतलब sequence बिलकुल ठीक है यहापे quarterly side में yearly next column में हम लोगों को देखने को मिल रहा है तो सबसे पहले अगर आप लोग यहापे देखोगे तो total income आप चेक कर सकते कितना है 27,400 लास्ट टाइम कितना था 27, 27,69 और उसके पहले 23,953 तो अगर मैं यहापे बात कर दोस्तो total income तो आप देख सकते yearly अच्छा खासा jump हम लोगों को देखने को मिल रहा है और quarterly भी अगर हम लोग बात करें दोस्तो तो 069 था तो अभी कितना हो गया 412 मतलब चलो income तो अच्छा ही है next अगर हम लोग आपे ब तो expenditure आप देख सकते कितना है 17,000 का खर्चा है last time था 16,900 और उसके पहले 15,400 still manageable हम लोग कह सकते अच्छा है okay okay है so income minus expenditure आप करोगे तो आपको क्या मिलेगा profit मिलेगा बिना किसी adjustment वाला profit आप देख सकते उसी को बोलते number 7 पे लिखाए operating profit operating profit मतलब कितना खर्चा मतलब 50 रुपे का खर्चा और उससे हिसाब से कितना कमाया 400 कमाया तो 3,500 उसको बोलते operating profit अभी ये पूरा जेब में नहीं जाएगा है कुछ सरकार को देना पड़ता है कुछ और भी adjustment करने पड़ते है right बट ये main business इससे हमें पता चलता कि कैसा चल रहा है तो operating profit कितना है business समझने के लिए 10, 10,200, 92 चलो 10,300 ही बोल लेते है रफली अंदाजा लेने के लिए लास्ट टाइम कितना था 10,150 रफली और उसके पहले लगबग 8,000 तो अगर हम लोग बात करें 8,000 का कितना हो गया 10,300 और 10,150 कितना हो गया 300 मतलब 1,500 करोड का jump हम लोगो quarterly देखने को मिल रहा है मोटा मोटे र परफरमस देखने को मिल रहा है और यह company का main operating profit बट जैसे मैंने का कि सिर्फ profit देखे काम चलता है क्या बिलकुल भी नहीं profit कमा रहे हो और बाद में नीचे समझ में आया कि हमारा बहुत बड़ा करोडों का loan अटका पड़ा हो है कोई फाइदा नहीं क्योंकि आने वाले number फि इसा amount दोस्तों कि शायत से हम मान के चलेंगे अभी के स्तिती में आज के स्तिती में कि हमारे पास वो पैसा लोटके नहीं आएगा आ सकता है definitely future में तो हम लोग reverse कर देंगे बट provisioning आप देख सकते हैं आपे provisioning यह आपे लिखा हुआ है तो कितना है 1000 के आसपास 2000 के आसपास औ आप लोगों के आपे बता रहों वापस एक बार ध्यान से पढ़ लेना कि जो हमारा पैसा फसा हुआ है कितना है 1068 करोड इतना फसा हुआ है तो इसलिए वो यहापे कहता है बैंक मतलब जो रूल से कि यह 10200 नहीं यह 1000 हटा दो तो कितना है 9223 यह आप लोग मान सकते हो यह यह बहुत अच्छा इंडिकेशन होता है जितना प्रोविजनिंग कम उतनी अच्छी बाद तो हम लोग बहुत अच्छा यह आपे कह सकते है दोस्तो अभी जिस तरीकी का प्रोविजनिंग कम हो रहा है एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएंगे लोगों के कि आगे आने वाले स 12 नंबर पर क्या लिखा है टैक्स देना पड़ेगा सरकार को तो वो सब कुछ टैक्स माइनस करके विरके जितने भी सारी चीज़े है उसको सब कुछ हटाने के बाद जो फाइनल हमनों को यहापे प्रोफिट फिलाल तो देखने को मिल रहा है वह आप लोग यहापे देख स अबी के हिसाब से तो क्यों दो चीज़े हो गई एक हो गया प्रोफिट वो तो कमाल का ही है साफ साफ देख सकते हो HDFC बैंक का तो प्रोफिट भी नीचे था तो दोस्तों यहापे हम लोग कह सकते मंडे की दिन बहुत अच्छा परफर्फर्मस है उमीद तो आप कर सकते कि अच्छा रिस्पांस बाजार ने देना चाहिए प्रोविजनिंग भी कम है जो कि कम ही होना चाहिए अच्छी बात है कि कम पैसा फसे उतना ही अच्छी बात है अगर लास्ट कि अगर हम लोग बात करें NPA तो चलिए उदर देख लेते कहीं वो ना गेम खराब कर दे तो इत आप से मुझे लगता है कि कमाल का परफॉर्मंस मुझे देखने को मिल रहा है और लॉंग टम की सबसे शॉट टम की विए गारेंटी नहीं ले सकता लॉंग टम की सबसे यह बैंक मतलब लिटरली हजार के उपर रहना चाहिए पता ने इतना अंडर वैलिट क्यों है ठीक है आगे जाके कितना मतलब पैसा या पर फसेगा उससे रिलेटर आप अंदजा लगा सकते हो कितना पैसा वापस नहीं आ रहा है और मतलब NPA भी कम होना मतलब क्या रहता है अच्छी बात है तो चले चेक कर रहेते NPA और मैं तो ग्रॉस NPA को देखना ज्यादा पसंद करता हू नेट NPA तो क्या अज़ेस्मेंट से नीचे आप ला सकते हो तो चले कितना है ये 99933919 इतना पैसा NPA हम लोगों को फिलाल तो देखने को मिल रहा है इसके पहले कितना था चलो बहुत बढ़िया 37,052 और उसके पहले 41,300 अप्रोक्सिमेटली ले ले लेते सो 41,300 का कितना हो गया 33,913 आउटस्टेंडिंग और 37,33 बहुत बढ़िया मतलब हम लोग कह सकते दोस्तों तीनो पैरामेटरस बहुत ही कमाल के देखने को मिल रहे है NPP की अगर में बात करो profit भी कमाल का provisioning भी कम NPA भी कम तो ये तीनो अगर चीजे एक साथ मिल जाती है दोस इतके ही आप में लोग कैसे notes बनाते है उसके इसाब से में इस सारी चीजे आप लोग को याप बताई है ये किसी test book में किसी और के वीडियो में आप लोग के चीजे देखने को नहीं मिलेगी ये आपको आसानी से समझने के लिए ये सारी बाते में आप लोग को बताता तो बहुत ही कमाल का performance हम लोग को देखने को मिल रहा है और उसी के साथ साथ बाकी के भी आप फिर चोटे मोटे चीजे देख सकते हैं जैसे कि capital से related जो भी data याप रहता है वो तो same ही रहेगा then debt equity ratio देख सकते हैं ये सारी चीजे चलती रहते है main जो चीजे थी वो तो मिने आ पर दिखा दिए और वो तो बहुत ही कमाल का performance हम लोग को देखने को मिल रहे है net worth भी शांदार बढ़ते वे देखने को मिल रहे है return on asset annualized performance देखेंगे वो भी 2% के उपर जाते वे देखने को मिल रहे है ये तो अच्छा रहेगा जब ये NPP आपको अच्छा रहेगा तो ICAC bank के number मेरे इसाब से मैं अगेन के रहा हूं दोस्तो मुझे तो शांदार लगे है and Monday की दिन market ने इसको appreciate करना चाहिए right देखे market का अपना अपना analysis होता है market ज्यादा भी लेकर सोच के आगे बढ़ सकता है right बट मुझे तो ये number long term के इसाब से मैं अगेन केता हूं long term यहाप short term में नहीं सोचता short term में कुछ भी नहीं होता है दोस्तो short term में तो कोविड गिर गया था market लोग छोड़कर भाग गये आज पचता रहे है right अच्छा गासा 10-10 गुना पैसा हो जाता वो छोड़ दिया उन्होंने तो इसलिए long term important है दो और long term के सबसे मुझे तो यह number इसे कि net interest income deposit loan से related जो difference है वो कितना है 21% की growth देखने को मिल रही है core operating profit 19% से grow होते वे देखने को मिल रहा है अगर bank का NPP अच्छा है न तो इस सारा data आप लोगों को grow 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 यह देखी यहाँ पे भी grow हो रहा है 22% NPP 80 की बात करें वो 44% तो यह सारी चीज़े दोस्तों by default अच्छी हो जाती है so यहाँ पर मैं जादा time waste नहीं करना चाहूंगा जो main बाती थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पर बता दिये और यह देखी यह बहुत ही बढ़िया चीज है क्या लिखा है NPP हमनों को decline होते वे देखने को मिल रहा है deposit बढ़ते वे देखने को मिल रहे है NPP कम होते वे देखने को मिल रहा है profit बढ़ते वे देखने को मिल रहा है so इससे बढ़िया और कुछ चीज़े यहाँ पर हो नहीं सकते दोस्तो तो मुझे तो personally यह bank के numbers तो बहुत ही अच्छे यहाँ पर लगे है मिन ने disclaimer इसलिए दिया था शुरुआत में क्योंकि आपको बड़े result रहते हैं यह सारी चीज़े पढ़नी पढ़ते है notes to accounts से लेके सारी चीज़े बट एक overview जितना था उतना देखके मैं आपको कह सकता हूँ मुझे तो personally ICC bank के number कमाल के लगे है और लंबी आओधी की पारी खेलने के लिए continue करने के लिए already तो इसमें हम लोग है ही 300 र मुझे लगता है HDFC bank जो हमनों को 1500 के आसपास देखने को पलता है और यह 700 के आसपास और इसका performance हमेशा हमनों को consistency के साथ अच्छा देखने को आपे मिला है so मुझे ऐसा लगता है कि HDFC bank का performance इतना खास नहीं था and ICC bank ने मतलब आपको पता है कि यह तो number 2 वाली bank अभी फिलाल तो देखने को मिल रहे market cap के सबसे इसने अगर अच्छा किया है तो जरूर यहाँ पर हमनों को बड़ा पैसा shift होते भी देखने को यहाँ पर मिल सकता है short term वाले यहाँ पर आ सकते है तो मंडे के दिन जरूर आप ICC bank को क्या कर सकते हो रडार के उपर यहाँ पर रख सकते हो और जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि long term के सबसे तो at least मुझे numbers यहाँ पर अच्छे लगे है तो आप अपनी भी analysis कीजिए और आप भी अपनी राय मीचे comment section में जरूर रख सकते हो कि आपको यह performance कैसा लगा है तो आशा करता हो वीडियो आप लोगों को जितना भी detail था वो मेंने आप लोगों को बता है अगर वो अच्छा लगा होगा एफट्स अच्छे लगे होंगे तो चाओ तो इस वीडियो को like and share भी कर सकते हो so that's it thank you very much so we will be meeting our next video तब तक के लिए bye bye